ओम शांति। क्लास का विषय है स्नेह की शक्ति। स्नेह का सागर शिव बाप ब्रह्मा तन के माध्यम से या कहें आकारी माध्यम से हम ब्रह्मावत्सों को स्नेह की वर्षा से अलौकिक पालना दे रहे हैं। जो हमें अलौकिक पालना उनसे मिल रही है वो अनोखी पालना है। सारे कल्प में हमें वो नहीं मिल सकती। क्यों अनोखी पालना है? क्योंकि जो बाबा हमें पालना दे रहे हैं वो निस्वार्थ स्नेह से पालना दे रहे हैं। इस संसार में जो भी आपसी संबंध होते हैं, हर एक संबंध के पीछे कोई ना कोई स्वार्थ भरा हुआ होता है। तो एक ही संसार में बाबा हैं जो हमें निस्वार्थ पालना देते हैं, जिस पालना से हमें स्नेह की शक्ति प्राप्त होती है। 18 जनवरी के दिन जो बाबा ने मुरली चलाई, उसमें स्नेह की बाबा ने अपार महिमा की। स्नेह सबसे बड़ी शक्ति है। स्नेह की शक्ति असंभव को भी संभव करती है। स्नेह की शक्ति देह तथा देह की दुनिया को भुला देती है। स्नेह की शक्ति बाप समान हमें बनाती है। स्नेह की शक्ति हर कार्य में हमें विजयी बनाती है। तो ये जो अपार महिमा स्नेह की बाबा ने हमें बताई, वो स्नेह की शक्ति हम अपने जीवन में कैसे प्राप्त करें? तो सबसे पहली बात है, हमें स्वयं से स्नेह होना जरूरी है। जब तक हमें स्वयं से स्नेह नहीं होगा तब तक हम औरों को स्नेह बांट नहीं सकते हैं। बाप से स्नेह खींच नहीं सकते हैं, क्योंकि देखा गया है आत्माओं में किसी न किसी प्रकार की खामियां होती है, कमियां होती हैं, जिससे उसके मन में हीनता का भाव सदा जागृत रहता है। वो हीनता का भाव बजाय स्नेह के मन में घृणा पैदा करता है। तो स्वयं पर उपकार करना अर्थात स्वयं के प्रति स्नेह को जागृत करना। दूसरी बात है, अपने देह से भी हमें स्नेह सदा हो, क्योंकि जब से हम बाबा के बने हैं तब से ये देह हमारी देह नहीं है, ये बाबा की सेवा का साधन है। ये अमानत के रूप में बाबा ने हमें संभालने के लिए दिया है। इसलिए इस देह से भी स्नेह होना जरूरी है, जिससे हम इसकी संभाल अच्छी तरह से कर सकें। तीसरा, ये जो दैवी परिवार है, ईश्वरीय परिवार है, स्नेह के सागर ने स्नेह के धागे से बांधा हुआ है। जितना जितना हमारा स्नेह का धागा पक्का होता जाता है, उतना ये परिवार, ये संगठन पक्का होता जाता है। परस्पर स्नेह, आपसी स्नेह हमारा दिन प्रतिदिन बढ़ता रहे, न कि आपसी टकराव से या कभी किसी की कमी खामी देखने से, ईर्ष्या भाव से स्नेह में कमी न आने दे। संगठन में कई ऊंची नीची बातें होती हैं। हमारी स्थिति आगे बढ़ रही है, इसकी निशानी है हमारा आपसी स्नेह स्वतः ही औरों के साथ बढ़ता रहेगा। ये उसकी निशानी है। तो हर एक आत्मा के प्रति मन में स्नेह की भावना जागृत रहे। जब हम एक दो से मिलते हैं तो जो हमारे दिल में भावनाएं होती हैं उन भावनाओं का प्रतिबिंब हमारी आंखों में दिखाई देता है कि सामने जो व्यक्ति आई है उससे मेरा कितना स्नेह है, वह व्यक्ति भी पहचानती है। छोटा बच्चा, मां जब उसको रोब से देखती है तो वो पहचान लेता है कि इस वक्त मां के दिल में मेरे प्रति स्नेह कमी है। तो हर आत्मा को उसकी पहचान होती है। अनेक जन्मों की जो थकी हुई आत्मा है वो परमात्मा का स्नेह जो उनकी दो घड़ियों की दृष्टि से मिलता है, जन्म जन्म की थकान हमारी मिट जाती है। आप कल अनुभव करेंगे, अनेक जन्मों की जो थकावट है वो परमात्म स्नेह की वर्षा दो घड़ियों की जब होती है, आत्मा शीतल और शांत हो जाती है। तो हमारा आपसी स्नेह सदा बढ़ता रहे, उसके लिए एक युक्ति है। हर एक आत्मा के आदि और अनादि स्वरूप को सदा देखें, बजाय वर्तमान पुरुषार्थ का जो रूप है उसके आदि और अनादि स्वरूप को देखें, तो स्नेह में कभी कमी आ नहीं सकती है। आप देखेंगे बाबा जब भी बच्चों से मिलते हैं, हर एक आत्मा खिल जाती है, गदगद हो जाती है, पंख लगते हैं, उड़ने लगती हैं। क्यों? क्योंकि बाबा की दृष्टि निराकारी होती है और बाबा आदि और अनादि स्वरूप हर एक बच्चे का देखता है। उसके कारण न चाहते स्नेह का सागर उमड़ने लगता है। जिगरी प्यार जो है बाप के दिल में उमड़ने लगता है। तो हम ये धारणा पक्की बनाएं कि व्यवहार में आते समय हर एक का आदि और अनादि स्वरूप देखें। चौथी बात, ये जो प्रकृति है सारे कल्प में उसके साथ हमारा संबंध होता है, उससे हम लेन देन करते हैं, बहुत सुख की अनुभूति उससे हम करते रहें। तो जितना प्यार इस नेचर से, इस प्रकृति से होगा, ऑटोमेटिक उसके प्रति उसको परिवर्तन करने के लिए स्नेह की भावना मन में जागृत होगी। ये जो उथल पुथल हो रही है प्रकृति, तमोप्रधान बन चुकी है प्रकृति, उसको मुझे सतोप्रधान ओरिजिनल स्थिति में लाना है। तो ये धारणा भी हम पक्की बनाएं। और आखिरी बात है, परमात्म स्नेह में हम सदा समाये रहें। इस ब्राह्मण जीवन का आनंद अगर लेना है तो उस स्नेह के सागर में सदा डूबे रहें, सदा खोए रहें, इस कला को प्राप्त करें। लेकिन उसको पाने के लिए हमारे पास महसूसता की शक्ति होना आवश्यक है। थोड़ी नजर हम अपने पास्ट जन्मों पर दौड़ाएं, क्योंकि तीव्र गति से हमें परमात्मा स्नेह की प्राप्ति अगर करनी है तो थोड़ा सा पास्ट जो जन्म है उस पर दृष्टिपात करें कि जब मैं आत्मा अनेक आत्माओं के साथ स्नेह की लेन देन करती थी, उस समय मेरी हालत क्या थी, उस समय मेरा अनुभव क्या था। बहुत कड़वे अनुभव मुझे हो चुके हैं। कदम कदम पर मैंने धोखा ही खाया था। स्थिति मेरी दिन प्रतिदिन नीचे ही गिरती गई। तो जिस स्नेह की लेन देन मैंने कई जन्मों तक आत्माओं के साथ की है, वो मुझे बंद करके परमात्मा के साथ करनी है, क्योंकि परमात्मा का प्यार जो है, स्नेह जो है, वो विश्वास पात्र है। आत्माओं का प्यार, स्नेह विश्वास पात्र नहीं है। स्नेह का आधार प्राप्ति है। जिस समय प्राप्ति होना बंद होती है, उस समय हमारा स्नेह समाप्त होने लगता है उस व्यक्ति के प्रति। तो ये अल्पकालीन स्नेह होता है, विनाशी स्नेह होता है। जो प्राप्ति हमें आत्माओं से होती रही या होती है, वो क्षणिक प्राप्ति है। तो हम जो स्नेह का सौदागर है, परमात्मा पाँच हज़ार बरस के बाद आकर हमारे सामने खड़े हैं और हमें एक चीज़ मांगते हैं। हमसे एक चीज़ वो चाहते हैं। हम फकीर हैं, हमारे पास कोई चीज़ नहीं है। न घर है, न दार है, फुटी कौड़ी है। फकीर हैं, सिर्फ़ एक ही चीज़ हमारे पास है, जिगरी स्नेह, दिल का स्नेह। वो जिगरी स्नेह परमात्मा हमसे चाहते हैं। क्या मुझे जिगरी स्नेह दोगे? मैं उसका सौदा करने के लिए आया हूँ, मैं पक्का सौदा कर हूँ। जितना आप मुझे दोगे उतना ही मैं आपको दूँगा। टिट फॉर टैट, ये संसार का नियम है। तो दिल से ऐसा लगता है कि हम सौ प्रतिशत प्यार उस पर लुटा दें, उसका प्यार जो है हम लुटे। क्योंकि ये जो संधि है, ये जो चांस है, ये केवल एक ही बार हमें मिलता है। आत्माओं के साथ में हमने प्यार की, स्नेह की लेन देन की और करते रहेंगे, लेकिन थोड़ा जो समय है परमात्म स्नेह से स्वयं को भरपूर करने का, इस समय में स्वयं को मुझे एकदम संपन्न करना है। लेकिन वो अगर मैं आत्मा चाहती हूँ, उसके लिए जितना मैं खुद में खो जाना जानती हूँ, उतना ही मैं खुदा में खो जाना जानती हूँ। जब तक खुद में खो जाने की कला प्राप्त नहीं होती है, तब तक खुदा में खो जाने की कला प्राप्त नहीं हो सकती है। पहले अंतर ध्यान में खो जाएँ, खुद में खो जाएँ और स्नेह के स्वरूप की बहुत गहराई से अनुभूति हम करें। जब हम अंतर ध्यान में खो जाते हैं तो ये जो बाहरी दुनिया है, बाह्य जगत जो है, उससे हमारी बुद्धि किनारा कर देती है। और जब तक अंतर ध्यान में नहीं खो सकते हैं, तब तक परमात्म ध्यान में नहीं खो सकते हैं, तब तक परमात्म स्नेह की अनुभूति नहीं कर सकते हैं।
तो एकांत में बैठकर बहुत अच्छी तरह से गहराई से आत्म अभिमानी स्थिति को एंजॉय करें। जो इस संसार में महान योगी होकर गए हैं, उन्होंने संपूर्ण योग जो कहा है वो संपूर्ण आत्म अभिमानी स्थिति को ही कहा है। परमात्मा का उनको परिचय नहीं था। स्वयं में पूर्णतया खोना ही संपूर्ण योग है, जो यहाँ शुरुआत है। तो सबसे पहले इसका आनंद लूटे, आनंदमय स्थिति को एंजॉय करें। और जब आनंदमय स्थिति में स्थित होकर हमारा बुद्धि का तार जो है परमात्मा से जुड़ता है, तो परमानंद की अनुभूति हमें होती है। परमात्म प्यार में एकदम लीन हो जाते हैं। भक्तों ने आत्मा ही परमात्मा कहा है, आत्मा ही परमात्मा है, कोई गलत नहीं कहा है, सही कहा है। क्यों कहा है? जिधर देखती हूँ तू ही तू ही है, सत्य कहा है? क्यों कहा है? जिस समय आत्माएँ परमात्म प्यार में खो जाती हैं, तो उस आत्मा में इस परमात्मा का स्वरूप दिखाई देता है। वो आत्मा परमात्मा में लीन हो जाती है, एकदम खो जाती है, एकदम डूब जाती है। तो आत्मा और परमात्मा एकदम कंबाइंड हो जाते हैं। बाबा ने कहा कि ब्रह्मा जो है, ब्रह्मा तब बना जब वो शिव से कंबाइंड हो गया, उसमें खो गया। तो अंतिम समय जो हमारी योग की स्थिति होगी वो हम परमात्म स्नेह में एकदम डूब चुके होंगे। और जो भी दर्शक हमें देखेंगे कि देखो सभी में परमात्मा ही परमात्मा है, परमात्मा की सूरत जो है इन सभी से दिखाई दे रही है। कहते हैं कि परमात्मा जो है हजारों सूर्य से तेजोमय है। क्यों कहा है ऐसा? क्योंकि अंतिम स्थिति हमारी जो योग की होगी हर एक की मास्टर ज्ञान सूर्य के रूप में होगी। अगर कोई व्यक्ति आएगा वो पूछेगा परमात्मा की पहचान क्या है, ये जो हजारों सूर्य यहाँ बैठे हैं इन सभी से तेजोमय वो है, इन सभी सूर्य से शक्तिशाली वो है, उनको स्वीकार करेंगे।
हर एक आशुक में माशुक का साक्षात्कार होगा। इस संसार में जो है परमात्मा की प्रत्यक्षता जो होगी वो योगियों के माध्यम से होगी। परमात्मा गुप्त है, परमात्मा की जो शक्तियां हैं वो गुप्त हैं, वो साकार रूप में इस संसार में कैसी प्रत्यक्ष होगी? जो महान योगी आत्मा है उन योगियों के माध्यम से वो प्रत्यक्ष होगी। ये देखो रचना इतनी सुंदर है, सर्वश्रेष्ठ रचना है, तो इस रचना से उस रचयिता के तरफ सभी का ध्यान जाएगा। तो कहने का भाव है कि परमात्मा में हम खो जाएं, हमारे बुद्धि रूपी नेत्र में उसकी ही छवि देख, देखें। संसार में जो भी योगियों की यादगार बताते हैं, उस यादगार में उनकी आंखें आधी खुली दिखाते हैं। उसका भाव क्या है? स्थूल आंखें जो है उनकी आधी खुली होती हैं। इसका भाव तो यही है कि वो इस संसार में रहते हुए इस संसार को नहीं देख रहे हैं। उनका संसार जो है, उनकी दुनिया जो है वो अपनी ही है, कहीं और वो खोए हुए हैं। उनका दिव्य चक्षु अपने प्रियतम पर, अपने इष्ट पर हमेशा कॉन्सेंट्रेट है। बुद्धि रूपी नेत्र जो है वो अपने इष्ट पर उसका फोकस है, क्योंकि जहां स्नेही होता है वहां स्वतः ही बुद्धि हमारी जाती है। बुद्धि की तार उससे जुट जाती है। इसलिए जो परम स्नेही बाबा है उसकी तरफ हमारा हमेशा बुद्धि रूपी नेत्र जागृत हो, एकाग्र हो। एक गीत लौकिक दुनिया का है, तू सूरज मैं सूरजमुखी हूं पिया, न देखो तुझे तो लागे नहीं जिया। तू सूरज है मैं सूरजमुखी हूं पिया, मेरा बुद्धि रूपी नेत्र जो है उसका मुख जो है आपके तरफ है, न देखो तुझे तो न लागे ये जिया। हमेशा दिल ऐसा करता है मैं तुझे देखती ही रहूं।
दिल में चैन आती है, दिल को आराम मिल जाती है। तो इसलिए दिल ऐसा कहता है कि मैं तुझे देखती ही रहूं। जिन आत्माओं की नजर जो है हमेशा परमात्मा पर होती है, उन आत्माओं को माया की नजर नहीं लग सकती है। दुनिया की कोई भी शक्ति की नजर नहीं लग सकती है, क्योंकि वो परमात्मा की नजर में समाये रहते हैं। तो जो प्यार है, हीर रांझा या लैला मजनू, ये जो भी कहानियां हम सुनते आए हैं, एक दो में जैसे वो खोए हुए थे, दीवाने थे। मीरा कन्हैया के पीछे दीवानी थी। तो स्नेह की निशानी है आशुक के बुद्धि रूपी नेत्र में माशुक की छवि दिखाई देती है। तो इसलिए हमेशा हमारा बुद्धि रूपी नेत्र जो है वो सत्यम शिवम सुंदरम पर एकाग्र हो, क्योंकि देखा गया है अनेक जन्मों की जो हमारी आदत है, आत्माओं के साथ हमारी बुद्धि दौड़ती रही, अनुभव करती रही, उसके तरफ न चाहते हुए हमारी बुद्धि जाती है। और अभी जो निराकार परमात्मा है, उस निराकार से स्नेह के लेन देन करना थोड़ा कठिन महसूस होता है। लेकिन उसके लिए हमें इस वर्ष विशेष सर्व संबंधों की अनुभूति बाप के साथ करनी है। विभिन्न संबंधों की अनुभूति जो है अव्यक्त वतनवासी बनकर आकारी रूप के द्वारा हमें बाबा के साथ करनी है। हर एक जो संबंध का प्यार एक से अनुभव करके स्वयं को भरपूर करना है। इतनी आत्मा भरपूर हो जो बुद्धि हमारी कहीं और न भटके, कहीं और वो न जाए, एक ठिकाने पर वो सदा मस्त रहे और व्यस्त रहे। योग की गहन अनुभूतियां भी हमें तभी हो सकती है, उसके स्नेह के सागर में लीन हो जाए।
तो हम ये कहते थे कि मीरा जो थी उसको श्री कृष्ण का थोड़ा सा दो घड़ियों के लिए फ्लैश के रूप में साक्षात्कार हो गया था। उस साक्षात्कार के पीछे वो एकदम दीवानी हो गई। सब कुछ छोड़ छाड़ के वो उसके पीछे, कृष्ण कन्हैया के पीछे दीवानी हो गई। छोटी सी प्राप्ति। तो सर्व प्राप्ति करने वाला जो है, प्राप्तियों का भंडार हमें मिल चुका है। साक्षात्कार के रूप में नहीं, लेकिन साक्षात मिला हुआ है, डायरेक्ट मिला हुआ है। तो मीरा को जितनी लगन थी उससे कई गुना हमारी लगन होना आवश्यक है, क्योंकि जितनी लगन हमारी होती है उतना ऑटोमेटिक स्नेह उसके तरफ हमारा डाइवर्ट होता है। दुनिया से बुद्धि किनारा कर दे, उससे श्रृंगार रहा है। तो वो जो सलोना साजन है उसकी तरफ ही हम सभी सजनियों का प्यार डाइवर्ट होता रहे, क्योंकि ये जो साजन हमें मिला है इसके जैसा साजन हमें कभी मिल नहीं सकता है। उसने हमें सहर्ष स्वीकार किया है। जैसे कोई करोड़पति व्यक्ति कोई साधारण घर की कुमारी होती है या लड़की होती है, उसको जब वरता है तो वो खुशी में झूमने लगती है कि इतना बड़ा व्यक्ति है, उसने मुझे स्वीकार किया है। तो हाईएस्ट अथॉरिटी संसार के और सबसे सुंदर, उसने मेरा हाथ पकड़कर मुझे अपनी सजनी बनाया है, मुझे उस पर नाज है। तो ये अनुभव करते ही ऑटोमेटिक आपके दिल में प्यार उसके प्रति उमड़ने लगेगा, आप उस पर फिदा हो जाओगे। और जो खुदा पर बैठकर, बहुत सुंदर विधि उसकी है। परमधाम रूपी पीस पैलेस में आप जाओ, एयर कंडीशन पीस पैलेस है, स्वीट साइलेंस, डेड साइलेंस का पैलेस है। पहले तो परमधाम को एंजॉय करो, बहुत मस्ती वाला सुंदर मेरा ये प्यारा वतन है, पीस पैलेस है। और मेरे समक्ष जो है सत्यम शिवम सुंदरम सलोना साजन विराजमान है।
मैं आत्मा रूपी सजनी उसके समक्ष विराजमान हूं और वहां बैठकर उसकी ब्यूटी को एंजॉय करते रहो। कैसे? बुद्धि रूपी नेत्र ईश्वरीय नशे से भरपूर हो और उस नशे से चूर हुए हुए बुद्धि रूपी नेत्र से उसकी सुंदरता को निहारते रहो कि कितना सुंदर साजन मुझे मिला है, कल्प में मुझे कभी नहीं मिल सकता है ऐसा। और दिल की बातें करते रहो, निहारते रहो। और जैसा जैसा स्नेह का परसेंटेज बढ़ता जाएगा उसके समीप आप जाते रहोगे। और उसकी दो बाहें हैं, लाइट और माइट की। शिव साजन की दो बाहें हैं, लाइट और माइट की। उन दो बाहों में मैं आत्मा रूपी सजनी एकदम समा चुकी हूं, खो चुकी हूं, स्नेह के सागर में एकदम बॉटम में चली गई। मुझे कोई सुधबुध नहीं है, मुझे अपने अस्तित्व की भी सुधबुध नहीं है। मैं आत्मा परमात्मा में खो चुकी हूं, परमात्मा में लीन हो चुकी हूं, उस स्नेह के सागर में एकदम डूब चुकी हूं। बहुत अच्छी तरह से लंबे समय तक इसको एंजॉय करो, परमानंद की अनुभूति आपको होती रहेगी। आप अपने अलौकिक दुनिया में खोए हुए हैं, स्नेह के सागर में खोए हुए हैं। तो उस सागर में जब हम लीन हो जाते हैं, खो जाते हैं, तो ऑटोमेटिक जो भी खाद आत्मा में है वो क्लीन हो जाती है, वो साफ हो जाती है। आत्मा एकदम कांचन प्योर बन जाती है, सोना। लेकिन दिन प्रतिदिन वो स्नेह के सागर की अनुभूति है वो हम बढ़ाते जाएं। जितना जितना हम बढ़ाते जाएंगे उतना उतना हम इस दुनिया से पार स्वयं को हमेशा परम धाम में अनुभव करते रहेंगे। और धीरे धीरे शक्तिशाली स्थिति की अनुभूति आपको होती रहेगी। स्नेह स्वरूप अर्थात लवफुल स्थिति, उसके साथ में उसके बाद में शक्तिशाली स्थिति, पावरफुल स्थिति की अनुभूति आपको होगी कि सर्वशक्तिवान से अथाह शक्तियां मुझ आत्मा में आ रही है।
अथाह शक्तियां मुझ आत्मा ने ग्रहण कर ली है। तो स्वयं को आप शक्तिशाली महसूस करते रहेंगे, मास्टर ऑलमाइटी अनुभव करते रहोगे। क्योंकि बाबा ने कहा कि अभी माया का सीजन शुरू हो चुका है। माया का सीजन शुरू हो चुका है, अर्थात विभिन्न प्रकार से समस्याएं हमारे सामने आती रहेगी। उसको परखना भी कभी-कभी हमें कठिन होगा, लेकिन उसका सामना करने के लिए इस महादानी वरदानी वर्ष में विशेष बाबा हमें वरदानों के वर्षा से भरपूर करते रहेंगे। इधर माया की सीजन, इधर वरदानों की सीजन, दोनों साथ साथ चलते रहेंगे। क्योंकि हम जो रूहानी योद्धे हैं, माया पर जीत पाने के लिए जो हमारा कमांडर है वो हमें विभिन्न प्रकार के वरदान दिव्य अस्त्र शस्त्रों के रूप में देते रहेंगे, ताकि हम विजय बनकर रहेंगे। कहीं कहते हैं कि हम एक बाप से प्यार करते हैं तो जरूरी नहीं है हर एक से प्यार करना, हर एक से स्नेह रखना। एकदम सन्यासी बनकर अलग रहते हैं संगठन से। लेकिन देखा गया है कल्प वृक्ष का जो बीज है बाबा, उस बीज से अगर हमारा स्नेह है तो वो जो झाड़ है जिस पर आत्मा रूपी पत्ते हैं, उन पत्तों से स्वतः ही हमारा स्नेह होता रहता है। एक एक पत्ते से स्नेह करने की जरूरत नहीं है, लेकिन बीज से स्नेह है तो ऑटोमेटिक सर्व आत्माओं से स्नेह होता है और रहता है। क्योंकि परमात्मा से स्नेह करने वाले जो योगी आत्माएं होते हैं उन सभी का स्नेह होता है। योगी आत्माओं पर परमात्मा का स्नेह बरसता है, साथ साथ अन्य आत्माओं के महिमा के फूलों का या स्नेह का भी उनको वो वर्षा के रूप में अनुभव होता है। लेकिन ये स्नेह की शक्ति को हमें अगर बढ़ाना है तो एक धारणा को अच्छी तरह से अपनाना आवश्यक है। वो कौन सी है? पवित्रता की धारणा।
स्नेह जैसा जैसा हमारा बाबा के प्रति जागृत होता है तो वो स्नेह ऑटोमेटिक हमें इस दुनिया से पार ले जाता है। क्योंकि अंतिम समय जो हमारे सामने समस्या आएगी, उस समस्याओं का सामना करते समय अगर हम परमात्म प्यार में खोए रहेंगे, वो जो समस्याएं हैं उनका प्रभाव हम आत्माओं पर नहीं पड़ेगा। अंतिम समय जो हमारा पेपर होगा वो दो बातों का होगा। कौन सा? एक सेकंड में हमें अपनी देह से न्यारा होना होगा। भले किसी भी प्रकार की समस्या हमारे सामने क्यों ना आती है, एक सेकंड में देह से न्यारा और उसी सेकंड में परमात्मा से प्यारा या परमात्मा के स्नेह में डूबा हुआ, तब हमें फुल मार्क्स मिल सकेंगे या पास विथ ऑनर हम हो सकेंगे। तो इसके लिए लंबे समय का आत्म अभिमानी स्थिति का अभ्यास आवश्यक है। आपने देखा होगा, ये जो मार्ग होता है, सड़क होता है, उस पर जो फुल स्पीड चलाने वाली वाहन होते हैं, अगर सामने से कोई व्यक्ति आता है या कोई वाहन आता है तो वो लाइट जला देते हैं। लाइट जलाते हैं अर्थात उसको रोककर फिर ओवरटेक करके आगे जाते हैं। तो हमारा ये जो वाहन है, देहरूपी कार है, इसका भी हमेशा लाइट ऑन रहे, हमेशा लाइट ऑन रहे। तो सामने वाली जो व्यक्ति आती है उसको उसकी अनुभूति हो कि इसकी लाइट ऑन है, आत्मा रूपी बल्ब सकाश दे रहा है, रोशनी दे रहा है, तो ऑटोमेटिक बहुत तेजी से हम इस मार्ग पर चलते रहेंगे और जो सुप्रीम लाइट है उससे हमारा बुद्धि योग जुटा हुआ रहेगा, क्योंकि उस लाइट के मदद से ही हम फुल स्पीड से अपनी मंजिल की ओर भागते रहेंगे। तो ये चेक करिए एकांत में बैठकर कि दिन प्रतिदिन मेरी स्नेह की शक्ति बढ़ रही है या नहीं।
एकांत में बैठकर बुद्धि रूपी जो रस्सी है वो अनेक जगह बंधी हुई है, अनेक संबंधियों के साथ में हमारी रस्सियाँ बंधी हुई है, वो सभी जगह से टूटी हुई है या नहीं? यहाँ से टूटती है दुनिया, साकारी दुनिया से, तो उससे जुट जाती है। कोई ऐसा एरिया न हो जहाँ मेरी बुद्धि बार बार जाती रहे। चेक करें एकांत में बैठकर, अगर कहीं बुद्धि मेरी जाती है तो विशेष उस संबंध की अनुभूति बाबा से करें या उस प्राप्ति की अनुभूति बाबा से करें, तो सभी से बुद्धि हटकर एक तरफ जुटी रहेगी। क्योंकि बाबा ने हमें सब कुछ दिया है, सब राज हमें सुनाए हैं, सभी प्राप्तियों के भंडार वो लुटा रहा है, अलौकिक पालना हमें दे रहा है। ऐसी कोई चीज नहीं है जो हमसे छिपा कर उसने रखी है, खुले भंडार हैं। कोई ऐसी आस नहीं है जो उस हमें पूरी करनी है। एक ही आस बाकी है, एक ही आस सदा बनी रहती है, वो कौन सी है? हम्म? इस दिल रूपी मंदिर में, ये जो दिल रूपी मंदिर है, इस मंदिर में उस सलोने साजन की मूर्ति को बिठाकर या स्वरूप को बिठाकर मैं दिलरुबा उसको निहारती रहूँ और उसके महिमा के गीत गाती रहूँ और गुनगुनाती रहूँ और भावना से उसके प्यार में सदा खोई रहूँ। बस यही एक अंतिम आस है। दिल रूपी मंदिर में उस एक के ही प्यार की ज्योत अखंड जलती रहे, अखंड जलती रहे, वो खंडित ना हो, लेकिन इस दिल रूपी मंदिर में उसकी एक के ही प्यार की, एक के ही स्नेह की ज्योत सदा जलती रहे और कोई दूसरी आश नहीं है। प्यार हमारा, स्नेह हमारा सदा अमर रहे। कैसी भी बात हमारे सामने आती है परीक्षा लेने के लिए, वो ज्योत जो है हिले डुले नहीं, लेकिन एक रस जलती रहे और दिन प्रतिदिन वो ज्योति प्रखर होवे, न कि डीम होवे, प्रखर होती रहे और उस ज्योति का प्रकाश चहु और फैलता रहे, क्योंकि वो ज्योति महाज्योति से जुटी हुई है।
तो स्नेह हो तो ऐसा हो बाबा से। बाबा ने स्पष्ट कहा, स्नेह ही सहज योग है, स्नेह ही संपूर्ण ज्ञान है। ज्ञान का प्रत्यक्ष प्रमाण क्या है? निरंतर योग की स्थिति, अर्थात हम स्नेह के सागर में हम खोए रहे हैं, ये प्रमाण है उसका। तो जितने गहन अनुभव हमारे योगाभ्यास के हम जमा करते जाएँगे, ऐसे अनुभव के आधार से ही हमारी स्थिति अचल अडोल आगे बनी रहेगी। क्योंकि जब हमारे पास में अनुभव की खान होगी तो हम धोखा नहीं खा सकेंगे। कहते हैं ना, अनुभवी व्यक्ति जो है कभी भी दुश्मन से धोखा नहीं खाता है। तो जितनी गहन अनुभूतियाँ हमारे पास योगाभ्यास की होगी तो माया से हम कभी धोखा नहीं खा सकेंगे। उसको परख कर उस पर विजय बनकर ही रहेंगे। तो इसलिए इस वर्ष इसी बात पर हम ध्यान रखें महादानी वर्ष में कि दिन प्रतिदिन बुद्धि का जो स्तर है या बुद्धि की ऊंचाई दिन प्रतिदिन हमारी बढ़ती रहे। बुद्धि की ऊंचाई ही स्थिति की ऊंचाई दर्शाती है। सारे दिन भर में मेरी बुद्धि कितनी ऊंचाई पर रहती है, कहाँ रहती है। आसमान के नीचे पाँच हजार बरस हो गए हैं, अभी मुझे आसमान के ऊपर अपने अलौकिक दुनिया में या मूल वतन में बुद्धि को बाबा के साथ रखना है, ताकि वो बुद्धि हमेशा मुझे कमाई कराती रहेगी, स्वयं को भरपूर कराती रहेगी। तो ऑटोमेटिक अलौकिक खजाने हमारे बढ़ते जाएँगे, उन खजानों की वृद्धि होती जाएगी और उसके आधार से ही हम महादानी वरदानी बनकर अपना पाठ बजाएँगे। क्योंकि जैसे वर्तमान समय बाबा का पाठ चल रहा है, दो घड़ियों की दृष्टि से वरदान दे रहे हैं, दो बोल से वरदान दे रहे हैं, दो घड़ियों के संपन्न संपर्क से हमें वरदान मिल रहा है, ऐसे ही हम बच्चों का, योगी बच्चों का पाठ चलेगा आगे चलकर। जो महान योगी आत्मा होंगे उनकी दो घड़ियों की दृष्टि, उनके दो बोल अनेक आत्माओं को वरदान देंगे, अनेक आत्माओं को राहत देंगे। लेकिन वो महादानी वरदानी पाठ शुरू होने के लिए हमारे पास में खजाने अखूट हो, भंडार उसका भरपूर हो। जो भी मेरे दर पर आए उसको मैं भरपूर करता रहूँ, उसको देता रहूँ।
तो इसलिए बाबा ने हमें प्रेरित किया है ज्ञान का खजाना, शक्तियों का खजाना और गुणों का खजाना बांटते रहने के लिए। क्योंकि ये जो सीजन चल रही है, ये दुआओं को जमा करने की, दुआओं का स्टॉक हमें बढ़ाना है। हमारे साथ सिर्फ दुआएं चलती हैं जो सारे क्लब में हमें मदद करती हैं। तो कैसे मैं आत्मा दुआओं का स्टॉक दिन प्रतिदिन बढ़ाती रहूं, यही तात हमें सदा लगी रहे। बाबा की दुआओं का हाथ हमारे सिर पर है, उसकी छत्र छाया हमारे सिर पर है, लेकिन उसके साथ साथ मैं अनेक आत्माओं को अलौकिक खजाने दान करती रहूं और उनकी भी दुआएं मैं लेती रहूं। तो ये दर्श हम सामने रखें कि आपके पास लाखों व्यक्ति आएंगे और उन्हों को शांति शक्ति की अंजलि, ज्ञान और शक्ति की अंजलि देनी होगी, लेकिन उसकी प्रिपरेशन, उसकी पूर्व तैयारी मुझे अभी से ही करनी है। सागर से अथाह खजाने मुझे लूटने हैं ताकि मैं कईयों को वो खजाने बांटती रहूं। समझा? क्योंकि फरिश्ते जो होते हैं ना, वो फिरस्ते होते हैं और सबको सॉल्वेशन देते रहते हैं। अंतिम समय की हमारी जो स्थिति होगी, एकदम अलौकिक फरिश्ते हम उड़ते रहेंगे चारों ओर, जैसे हेलीकॉप्टर, कहीं दुर्घटना होती है तो हेलीकॉप्टर ही उड़ते हैं ना ऊपर में, कोई अनाज की पुड़िया देगी, पानी की कुछ बोतल देगी, या जैसे राहत देते हैं ना जो भी दुर्घटना में होते हैं। तो अंतिम समय जो फरिश्ते हैं वो उड़ते रहेंगे और अनेक आत्माओं को शांति शक्ति की दान अंजलि देते रहेंगे, उनको राहत देते रहेंगे। तो वो फरिश्ता स्थिति मुझे अभी से ही बनानी है, उसके अनुभव अच्छी तरह से अभी से ही मुझे बढ़ाने हैं। इसलिए इस जनवरी मास में विशेष इस वरदानी भूमि पर बहुत सुंदर फरिश्तेपन की स्थिति की अनुभूति आप कर सकते हैं। आप प्रैक्टिकल अनुभव करना। यहाँ जमीन जो है लाइट की है और आपकी काया भी प्रकाश में काया है, लाइट की काया है, और आप उस पर बहुत जेंटल रीति से चल रहे हैं, बहुत मस्ती से चल रहे हैं। आपके हर एक अंग से, हर एक अंग से लाइट ही लाइट निकल रही है, लाइट ही लाइट निकल रही है। आपकी काया जैसी कि एकदम ट्रांसपेरेंट है।
जहां जा रहे हैं लाइट के ख्वाब में आपकी स्वरूप विराजमान है। बहुत मस्ती की स्थिति आपकी होगी, बहुत अलौकिक मस्ती में आप खोए रहेंगे। फरिश्तों का राजा जो है वो आपके साथ चल रहा है, आप अकेले नहीं, लेकिन फरिश्तों का राजा बाबा है ब्रह्मा, अव्यक्त रूप में भी आपके साथ चल रहा है, अंगुली हाथ में हाथ लेकर चल रहा है। इस वरदान भूमि में आप आकर सभी प्रकार से अपने को संपन्न कर सकते हैं, इस वरदानी स्थिति को अनुभव करके। समझा? खास जनवरी मास में ये बाबा ने एक्स्ट्रा उसको वरदान दिया है, ब्लेसिंग दिया है ब्रह्मा बाबा के अव्यक्त होने के कारण। इस वरदानी मास में जिस अनुभूति को चाहे आप प्राप्त कर सकते हैं, एक्स्ट्रा बाबा ने लिफ्ट दी है। और इस वरदानी मास में इस वरदान की भूमि पर आप आए हैं तो बहुत सहज रीति से वो प्राप्त कर सकते हैं। क्योंकि बाबा के घर में जब बच्चे आते हैं तो बच्चों की बाबा खातरी करते हैं। किस तरह से खातरी करते हैं? विशेष अनुभूतियां कराकर। जितनी जितनी आप अनुभूतियां अलौकिक करते रहेंगे, समझ लो बाबा आपकी खातरी उसी रीति से कर रहे हैं, आपको भरपूर कर रहे हैं, कुछ ना कुछ गिफ्ट दे रहे हैं जो आपको आगे बढ़ाने के लिए मदद करती रहेगी। तो अभी से ही जो बाबा की मीटिंग है कल, उसको अच्छी तरह से एंजॉय करने के लिए अभी से ही खुद में खोने की या आत्म अभिमानी स्थिति में एकदम खो जाने की अभ्यास को बढ़ाओ। योगी जो है अंतर्मुखता की गुफा में बैठे रहते हैं। योगी हमेशा गुफा में बैठते हैं। तो हम महान योगियों के लिए कौन सी गुफा है? अंतर्मुखता की गुफा है। मन भी अंतर्मुख हो, मुख भी अंतर्मुख हो, और फिर आप एकदम गुफा में बैठकर अपने में खो जाओ, तपस्या में लीन हो जाओ, तो ऑटोमेटिक बाबा की याद में खोए रहेंगे। ओम शांति।